हेलो साथियों, स्वागत है आपका Narendra kumar lectures के इस नए वीडियो में। आज हम लोग देखेंगे GK के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आइए बिना देरी किए हुए चलते हैं क्वेश्चन की ओर। तो आप लोग रेडी हो जाइए और बताइए कि आपने जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं इनमें से कितने क्वेश्चनों का आंसर आपने सही सही दिया है, आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। ओके, तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, इलेक्ट्रॉन के तरंग प्रकृति की खोज किसने की थी? इलेक्ट्रॉन के इलेक्ट्रॉन के इलेक्ट्रॉन के तरंग की प्रकृति की खोज किसने की थी? ऑप्शन ए है थॉमसन ने, ऑप्शन बी है मिलिकन ने, ऑप्शन सी है ऑप्शन सी है आपका रदरफोर्ड ने, ऑप्शन डी है दी ब्रॉगली ने। ठीक है, कौन किया था आप बताएंगे जल्दी से। ये सेशन रोज़ सुबह छः बजे का होता है। आपके बोर्ड में बीस क्वेश्चन बहुविकल्पीय पूछा जाएगा। उससे बहुविकल्पीय को मजबूत करने के लिए ये सेशन लाया गया है। अतः आप जो है रोज़ सुबह छः बजे आ जाया करिए। और आप ये भी बताएंगे कि दस में से आप कितना नंबर लाए हैं। दस क्वेश्चन में से अगर आप चाहते हैं क्वेश्चनों की संख्या बढ़ा दी जाए, अगर आप चाहते हैं क्वेश्चनों की संख्या बढ़ा दी जाए तो आप कमेंट बॉक्स में छाप दीजिए कि बढ़ा दिया जाए, और वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। फिलहाल इसमें आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, डी ब्रॉगली। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तत्व के सबसे छोटे भाग को क्या कहते हैं? तत्व के सबसे छोटे भाग को क्या कहते हैं? ऑप्शन ये कह रहा है कि प्रोटॉन कहा जाता है, ऑप्शन ये कह रहा है कि प्रोटॉन कहा जाता है, ऑप्शन बी कह रहा है न्यूट्रॉन कहा जाता है, ऑप्शन सी कह रहा है इलेक्ट्रॉन कहा जाता है, ऑप्शन डी कहा कह रहा है कि परमाणु कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तत्व के सबसे छोटे भाग को क्या कहते हैं? तत्व के सबसे छोटे भाग को क्या कहते हैं? ये आप बताएंगे जल्दी से, कमेंट बॉक्स में भी आप छापेंगे। बिल्कुल सही आपका ऑप्शन नंबर ये है, तत्व के सबसे छोटे भाग को परमाणु कहते हैं। ठीक है ना, तत्व के सबसे छोटे भाग को परमाणु कहते हैं। आइए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है द्रव्यमान संख्या किसका योग होता है? तीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है द्रव्यमान संख्या किसका योग होता है? ऑप्शन ए कह रहा है कि केवल प्रोटॉन का होता है, ऑप्शन बी कह रहा है केवल न्यूट्रॉन का होता है, ऑप्शन सी कह रहा है इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन का होता है, ऑप्शन डी कह रहा है कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का होता है। तो इनमें से कौन सही है आप बताएंगे, कौन सा विकल्प सही है आप बिल्कुल बताइए कि कौन सा विकल्प सही है। तो बिल्कुल सही आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को जोड़कर द्रव्यमान संख्या बनता है। न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को जोड़कर क्या बनता है? द्रव्यमान संख्या बनता है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि चार है, किन किरणों के प्रकीर्णन से नाभिक के आकार का आकलन किया जा सकता है? किन किरणों से पर किन किरणों के प्रकीर्णन से नाभिक के आकार का आकलन किया जा सकता है?
ऑप्शन ये कह रहा है कि अल्फा कण, ऑप्शन ये कह रहा है अल्फा कण, ऑप्शन बी कह रहा है बीटा कण, ऑप्शन सी कह रहा है गामा किरण, ऑप्शन डी कह रहा है यक्ष किरण। तो किन किरणों के प्रकिरण से जो आपका नाभिक होता है उसका आकार बताया जा सकता है? बताइए कौन सा सही है। तो बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में छाप दीजिए। यहाँ तो फिलहाल आपका सही है ऑप्शन नंबर ए अल्फा कण से, ठीक है ना, अल्फा कण आपका सही है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है पाँच नंबर नाभिक के धनावेशित होने की खोज किसने की थी? बहुत बढ़िया, कौन सा क्वेश्चन है? नाभिक के धनावेशित होने की खोज किसने की थी? ये फिलहाल आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ऑप्शन ए है चैडविक, ऑप्शन बी है थॉमसन, ऑप्शन बी सी है रदरफोर्ड, ऑप्शन डी है बोहर, ठीक है ना, बोहर, बोर, नील बोर। तो आप इसका आंसर कहाँ बताने वाले हैं? कमेंट बॉक्स में बताने वाले हैं। और आप ऐसे नहीं जा सकते, आपको बताना होगा कि कौन सा सही है, ठीक है ना। अगर आप नहीं बताते हैं तो समझ लीजिए कि आप जो है कि काम चोर हैं, काम चोरी करने वाले हैं। आप बता के जाएंगे, चाहे कहीं से किसी भी प्रकार से आपको आंसर बता के ही जाना है, कमेंट बॉक्स में छाप के ही जाना है। चलिए आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक मिनट, अगला क्वेश्चन कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है छः नंबर, भाई कहाँ चला गया, कौन सा था अभी हम बता गए, हाँ छः नंबर क्वेश्चन कह रहा है, छः नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित निम्न तत्व के रासायनिक गुण निम्न में से कौन तय करता है? निम्न तत्व के रासायनिक गुण निम्न में से कौन तय करता है? आपका ऑप्शन ए है प्रोटॉन की संख्या, ऑप्शन ए है प्रोटॉन की संख्या, ऑप्शन बी है इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ऑप्शन सी है न्यूट्रॉनों की संख्या, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। एक बार मैं फिर से क्वेश्चन पढ़ दूं, फिर से पढ़ के मैं बता दूं कि निम्न तत्व के रासायनिक गुण निम्न में से कौन तय करता है। वो कह रहा है कि प्रोटॉन की संख्या तय करती है कि इलेक्ट्रॉन की संख्या तय करती है कि न्यूट्रॉन की संख्या तय करती है कि उपरोक्त सभी। तो बिल्कुल सही, यहाँ न्यूट्रॉन इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या करती है, तय करती है, ठीक है ना, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है रेडियो धर्मिता की खोज किसने की थी? रेडियो धर्मिता की खोज किसने की थी ये आपको बताना है। ऑप्शन ए कह रहा है रदरफोर्ड, ऑप्शन बी कह रहा है हेनरी बेकरल, और ऑप्शन डी कह रहा है आइंस्टीन, ऑप्शन डी कह रहा है उपरोक्त सभी। क्या सभी ने की थी कि इनमें से किसी एक ने किया था? आपको बताना है, आप जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताइए कि ऑप्शन कौन सा सही है, ऑप्शन कौन सा सही है आप बताएंगे।
कमेंट बॉक्स में छाप देंगे। आप ये भी बताएंगे कि आपने 10 में से कितने अंक अर्जित किए हैं। फिलहाल यहाँ आपका ऑप्शन नंबर बी सही है, हेनरी बेकरल। ठीक है, ये आपका सही है ऑप्शन नंबर बी। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन 8 नंबर, रेडियो सक्रियता किसका गुण है? रेडियो सक्रियता, रेडियो सक्रियता किसका गुण है? तो आपका दिया है option A electron, option B proton, option C neutron, option D नाभिक का। ठीक है ना, तो किसका है रेडियो सक्रियता, किसका है आप बताएंगे? इलेक्ट्रॉन का है, प्रोटॉन का है, न्यूट्रॉन का है कि नाभिक का है? तो आपका इसमें ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, नाभिक का। किसका? नाभिक का। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है रेडियोधर्मिता की यूनिट क्या है? रेडियोधर्मिता की यूनिट क्या है? एंगस्ट्रॉम है, एंगस्ट्रॉम है, एंगस्ट्रॉम है कि कैंडला है कि फर्मी है कि क्यूरी है? आप बताएंगे कि इसमें से कौन सा विकल्प सही है। इसमें से कौन सा विकल्प सही है? रेडियोधर्मिता की यूनिट क्या है? एंगस्ट्रॉम है, कैंडला है कि फर्मी है कि क्यूरी है? आ, इसमें से क्या सही है? फिलहाल आप कमेंट बॉक्स में छापिए जल्दी से क्या सही है, और आप ये भी बताइए कि आपने 10 में से कितने अंक अर्जित किए हैं। फिलहाल इसमें आपका क्यूरी सही है, क्यूरी होता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन 10 नंबर क्या कह रहा है? 10 कह रहा है रेडियोधर्मी तत्व किसका उत्सर्जन करती है? रेडियोधर्मी तत्व किसका उत्सर्जन करती है? ठीक है, ये 10 नंबर क्वेश्चन है, लास्ट है। आप लोग बताएंगे। अगर आप चाहते हैं कि क्वेश्चनों की संख्या 20 कर दी जाए, अगर आप चाहते हैं कि क्वेश्चनों की संख्या 20 कर दी जाए तो आप जो है वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के पास शेयर भी कर दीजिए। तो क्वेश्चनों की संख्या बढ़ा के 10 से क्या कर दी जाएगी, 20 कर दी जाएगी। फिलहाल इसमें रेडियो तत्व किसका उत्सर्जन करती है? ऑप्शन ये कह रहा है पराबैंगनी किरणों का, ऑप्शन बी कह रहा है बीटा, अल्फा बीटा और गामा किरणों का। अब कौन सा है इसमें? अल्फा बीटा और गामा कण का। ऑप्शन सी आपका है रेडियो तरंगे, ऑप्शन डी आपका है अवरक्त तरंगे। तो इनमें से कौन सा सही है आप बताइए, तुरंत कमेंट बॉक्स में छापिए कि कौन सही है, जल्दी से बताइए। किसी भी प्रकार की दिक्कत हो तब भी आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो बिल्कुल सही, इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी सही है, अल्फा बीटा और गामा कण का क्या करती है, उत्सर्जन करती है। अल्फा बीटा और गामा कण का क्या करती है, उत्सर्जन करती है। ठीक है, तो मैं चाहूँगा आज वीडियो यहीं तक रखा जाए, और अगर आप चाहते हैं कि क्वेश्चनों की संख्या बढ़ा दी जाए तो आप वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और आगे शेयर कर दीजिए दोस्तों के पास। आज मैं चाहूँगा यहीं तक रखा जाए, तो आज के लिए आज यहीं तक, तब तक कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।